सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने नई दिल्ली में एक नए धारावाहिक स्वराज भारत के स्वतंत्रता संग्राम की समग्र गाथा का प्रोमो जारी किया। ये धारावाहिक 14 अगस्त 2022 से दूरदर्शन पर प्रसारित होगा। 75 कड़ियों के इस धारावाहिक में स्वतंत्रता सेनानियों और स्वतंत्रता संग्राम के गुमनाम नायकों के योगदान पर प्रकाश डाला जाएगा। इस धारावाहिक का प्रसारण आकाशवाणी पर भी किया जाएगा। श्री ठाकुर ने नई दिल्ली में आकाशवाणी भवन में धारावाहिक का प्रतीक चिन्ह जारी किया। श्री ठाकुर ने कहा कि सरकार ने आज़ादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर देश भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए हैं। उन्होंने कहा कि ये धारावाहिक 10 भाषाओं में प्रसारित होगा, जो लोगों को स्वतंत्रता संग्राम को बेहतर ढंग से समझने का एक अनूठा अवसर प्रदान करेगा। उन्होंने कहा कि इस धारावाहिक को देखकर लोग दूरदर्शन के पुराने दिनों का स्मरण करेंगे और दर्शकों की संख्या का पुराना कीर्तिमान तोड़ देगा।
जो विविधता भरे भारत में 10 भाषाओं में जब इसका प्रसारण किया जाएगा और ऑल इंडिया रेडियो पर भी इसका प्रसारण किया जाएगा तो लाखों नहीं करोड़ों भारतवासियों तक इसको पहुँचाने का काम भी दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो के माध्यम से किया जाएगा।
श्री ठाकुर ने कहा कि भारतीय मीडिया और मनोरंजन उद्योग तेजी से विकास कर रहा है और इसमें अपार संभावनाएँ हैं। उन्होंने कहा कि कार्यक्रमों की गुणवत्ता बढ़ाने और उन्हें और अधिक आकर्षक बनाने के लिए प्रयास करने की आवश्यकता है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के सचिव अपूर्व चंद्र ने कहा कि ये धारावाहिक स्वतंत्रता सेनानियों और गुमनाम नायकों के योगदान को उजागर करेगा।
हमें ज्ञान कम है उनके बारे में हमें पता चलेगा, क्योंकि हमारा जो यूथ है उसको आज़ादी के अमृत महोत्सव पे पता हो चलना चाहिए कि आज़ादी लेने में कैसे लोगों ने बलिदान दिए, कौन कौन लोग इसमें सहभागी हुए।
ये कार्यक्रम युवाओं को स्वतंत्रता संग्राम और आज़ादी का अमृत महोत्सव पर अपने विचार साझा करने के लिए एक मंच भी प्रदान करेगा।